आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि आपने थंबनेल में देखा कि कौन सी वैक्सीन ज़्यादा असरदार होगी और आज हम इसी विषय में हम जानने वाले। हर कोई वैक्सीन लगाने से पहले आ, उसके मन में एक क्वेश्चन आ ही जाता है कि कौन सी वैक्सीन लगाना चाहिए और कौन सी वैक्सीन ज़्यादा कारगर होगी। आज हम इसी विषय पर इस वीडियो में संक्षिप्त में जानने की कोशिश करेंगे।
Corona virus एक आरएनए वायरस है और जब ये किसी व्यक्ति के शरीर में चले जाता है तब उस व्यक्ति के शरीर में लाखों की संख्या में अपनी कॉपीज़ बनाना चालू करता है। जब वह लाखों कॉपी जब बनती है तब हमारे इम्यून सिस्टम को पता चल जाता है कि हमारे बॉडी के अंदर में कुछ ना कुछ गड़बड़ है, तब वह एंटीबॉडीज़ बनाना चालू करती है। जब वो एंटीबॉडीज़ बनती है तब वही Corona virus के स्पाइक प्रोटीन पे जाकर चिपक जाती है। इससे वायरस डीएक्टिवेटेड हो जाता है और उसके बाद में वही व्यक्ति स्वस्थ होने लगता है। व्यक्ति स्वस्थ होने के बाद में उसके बॉडी में वही एंटीबॉडीज़ रहती है जो किस आ, एक सीमित काल तक उसी के शरीर में रहती है। इससे क्या होता है, दोबारा अगर वही वायरस अगर उसके बारे में अटैक करे तो उस व्यक्ति को इन्फेक्शन नहीं हो पाता। उसके पीछे का रीज़न ये होता है कि बॉडी के अंदर भी एंटीबॉडीज़ होती हैं जो शरीर में जाने के बाद में तुरंत उसके ऊपर में चिपक जाती है। इसी सिद्धांत के ऊपर में वैक्सीन भी काम करती है।
चलिए अब बात करते हैं वैक्सीन की। भारत में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होने वाली वैक्सीन Covishild के बारे में। Covishild को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका ने दोनों ने मिलकर बनाया है और इंडिया में इसका production siram institute of India द्वारा हो रहा है। वैक्सीन चिंपांजी में पाए जाने वाले एडेनो वायरस से बनाई गई है। एडेनो वायरस ये चिंपांजियों में जुकाम का कारण बनता है। यही वायरस और Corona virus दोनों लगभग लगभग सिमिलर है। दोनों सिमिलर होने की वजह से ये जब बॉडी में जब इंजेक्ट होता है वैक्सीन के द्वारा, तब बॉडी में एंटीबॉडीज़ बनना चालू हो जाती है। तब अगर Corona virus अगर इंसान की बॉडी में जब आ जाता है तब वो इंसान को इफ़ेक्ट नहीं कर पाता। Covishild वैक्सीन यह कोरोना के सभी म्यूटेंट पर काम करती है और इसे 81 परसेंट तक कारगर बताया गया है। बात करेंगे Covaccine की, जिसे Bharat biotech और Icmr ने मिलकर बनाया है। यह वैक्सीन डेड Corona virus से बनाई गई है और जब ये किसी व्यक्ति के शरीर में जब इंजेक्ट होती है तब ये एंटीबॉडीज़ बनाने में सक्षम होती है, लेकिन इन्फेक्ट करने में सक्षम नहीं होती है। इसलिए इस वैक्सीन का जो सक्सेस रेट जो बताया गया है वो 78 परसेंट बताया गया है। ये कोरोना के सभी वेरिएंट पे कारगर साबित हुई है। तीसरी वैक्सीन की, जिसका नाम है sputnik v, जिसे रशिया ने बनाया है और ये पहली वैक्सीन थी जो वर्ल्ड में जो सबसे पहले आई थी। इसका प्रोडक्शन अभी इंडिया में डॉक्टर रेड्डी के लैब में होना है और ये वैक्सीन जो है ये दो वायरस को लेकर बनी है। पहला वायरस है एडेनो वायरस फाइव और दूसरा वायरस है एडेनो वायरस ट्वेंटी सिक्स। पहला डोज जो आपको दिया जाएगा एडेनो वायरस फाइव का दिया जाएगा और दूसरा डोज जो दिया जाएगा वो एडेनो वायरस ट्वेंटी सिक्स का दिया जाएगा। यह वैक्सीन 91 परसेंट तक कारगर बताई जा रही है। यह है कि सभी वेरिएंट पे सभी वैक्सीन कारगर है और तीनों वैक्सीन का सक्सेस रेट बहुत अच्छा है। और बात रही हर्ड इम्यूनिटी की, जब तक कि देश में 80 परसेंट वैक्सीनेशन नहीं हो जाता तब तक के देश में हर्ड इम्यूनिटी आना इम्पॉसिबल।
और हम सभी को वैक्सीन लेना बहुत अनिवार्य है। जब तक कि हम वैक्सीन नहीं लेंगे तब तक कि हम इस Lockdown से मुक्ति नहीं पाएंगे, हम इस डर से मुक्ति नहीं पाएंगे। इसलिए हर किसी को वैक्सीन लेना ज़रूरी है। सभी वैक्सीन कारगर है और आपको जो भी वैक्सीन मिलती है आप उस वैक्सीन का डोज ज़रूर लगाइए। हर तीनों की तीनों वैक्सीन सही है, उनका सक्सेस रेट भी सही है। इसलिए मेरा आप सभी से निवेदन है कि आप सभी वैक्सीन ज़रूर लगवाएं और जल्द से जल्द हम इस Lockdown से बाहर निकलें। बस अगर हमारा ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद और मिलते हैं हम अगले वीडियो में।